नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं आपके साथ श्वेता सिंह। खबर महाराष्ट्र के मुंबई से है, जहां राज्यसभा सांसद संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत को प्रवर्तन निदेशालय ने समन कर उनतीस दिसंबर को कार्यालय में उपस्थित रहने को कहा है, जिसके बाद महाराष्ट्र की सियासत गर्मा गई। शिवसेना Sanjay Raut ED द्वारा भेजे गए नोटिस के बाद केंद्र सरकार और महाराष्ट्र BJP के नेताओं पर जमकर बरसे। संजय राउत ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मोदी सरकार पर हमला बोला है। उन्होंने कहा है, उनकी पत्नी वर्षा राउत के नाम सियासी विरोध की वजह से समन भेजा गया है। ईडी केंद्र सरकार के निशाने पर काम कर रही है। राउत ने कहा कि हम कानून का पालन करेंगे। संजय राउत ने कहा, ये सब राजनीति से प्रेरित है। गौरतलब है कि कुछ दिनों पहले संजय राउत के करीबी प्रणीव राउत को भी ईडी ने गिरफ्तार किया था। जांच में खुलासा हुआ कि प्रवीण राउत की पत्नी के बैंक खातों के जरिए वर्षा राउत के बैंक खातों में लेन देन हुआ है। अब प्रवर्तन निदेशालय के लेन देन के बारे में जानकारी हासिल करना चाहता है। इसी संबंध में ईडी ने संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत को समन भेजा है। ईडी ने पिछले साल अक्टूबर में Punjab and Maharashtra cooperative bank में कथित लोन फ्रॉड की जांच के लिए हाउसिंग डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड, उसके प्रमोटर राकेश कुमार वधावन और उनके बेटे सारंग वधावन, उसके पूर्व अध्यक्ष वी सिंह और पूर्व प्रबंध निदेशक जॉय थॉमस के खिलाफ पीएमएलए के एक मामला दर्ज किया था। इसी मामले में संजय राउत की पत्नी वर्षा राउत भी आरोपी है। वहीं दूसरी ओर महाराष्ट्र के भाजपा नेता किरीट सोमैया ने कहा है कि अगर उनकी पत्नी निर्दोष है तो डरने की क्या जरूरत है। संजय राउत ने भाजपा पर बरसते हुए कहा है, मुझसे पंगा मत लेना, मैं नंगा आदमी हूं और शिवसैनिक हूं। मेरे पास भाजपा की फाइल है, अगर उसे निकाला तो आपको देश से छोड़कर भागना पड़ेगा। मेरे पास 121 लोगों के नाम है, जल्द ही ईडी को दूंगा। इतने नाम है कि पाँच साल ईडी को काम करना पड़ेगा, तब ईडी को पता चलेगा कि किससे पंगा लिया है। अब देखना ये होगा कि संजय राउत के इस दावे में कितनी सच्चाई है या संजय राउत के दावे हवा हवाई ही साबित होंगे। Prime News24 के लिए श्वेता सिंह की रिपोर्ट।